जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। जैसे कि आप पीछे बोर्ड पे देख रहे हैं, इसमें से कुछ जानकारियां जुड़ी हैं DA के ऑर्डर के बारे में, तो इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। कुछ और जानकारियां जुड़ी हैं नोशनल इंक्रीमेंट के बारे में, नोशनल इंक्रीमेंट की अगली सुनवाई के बारे में, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ और जानकारियां जुड़ी हैं OROP 3 के भुगतान को लेके, OROP 3 की पेंशन और arrear के भुगतान को लेकर, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ और जानकारियां जुड़ी हैं कम्यूटेशन को लेके और एट्थ सीपीसी को लेके, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ और जानकारियां हैं ड्यूल फैमिली पेंशन को लेके पूर्व सैनिकों के लिए, तो ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो दोस्तों ये सब जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेके आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां, सही जानकारियां, ऑथेंटिक जानकारियां आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी, DA का ऑर्डर जारी तिरपन परसेंट का। जी हां दोस्तों, ministry of finance department of expenditure की तरफ से DA का ऑर्डर जारी हो चुका है सर्विंग एम्प्लॉय के लिए। जो जॉब कर रहे हैं, कर्मचारी हैं, उनके लिए DA का ऑर्डर निकाला गया है। जैसा आपको पता है, भारत सरकार ने अभी DA की घोषणा करी थी, तो दोस्तों अब डीएनएस अलाउंस का ऑर्डर जारी हो चुका है। यानी जो सैलरी लेते हैं, चाहे वो डिफेंस के कर्मचारी हो, चाहे वो रेलवे के कर्मचारी हो, या फिर वो ऑटोनोमस बॉडी के कर्मचारी हो, यानी जो सैलरी लेते हैं, तो दोस्तों उनके लिए DA का ऑर्डर जारी कर दिया है तिरपन परसेंट के हिसाब से। जी हाँ दोस्तों, जो आप सैलरी मिलेगी वो तिरपन परसेंट के हिसाब से मिलेगी। तो दोस्तों ये ऑर्डर है सर्विंग एम्प्लॉय के लिए, कर्मचारियों के लिए। अब मैं बात करूंगा पेंशनर्स की। दोस्तों जो पेंशनर्स का ऑर्डर है वो है दोस्तों डीएनएस रिलीफ का। जी हाँ दोस्तों, डीएनएस रिलीफ ही वो ऑर्डर है जो पेंशनर्स पे काम करता है। तो दोस्तों ये निकालता है department, department of pension and pensioner welfare. जी हाँ दोस्तों, जो डीआर का ऑर्डर निकाला जाता है वो department of pension and pensioner welfare की तरफ से निकाला जाता है। तो दोस्तों कुछ दिन में डीआर का भी ऑर्डर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, कुछ दिन में डीआर का ऑर्डर आ जाएगा, मे बी कल परसों मिल जाएगा आपको, और उसी के बाद दोस्तों आपको भुगतान देखने को मिलेगा arrear का, जैसा मैंने आपको कल भी बताया था। तो दोस्तों ऑर्डर आ गया DA का और अब आ जाएगा डीआर का एक आध दिन में, दो तीन दिन में। चलते अगली जानकारी की तरफ। नोशनल इंक्रीमेंट पर अगली सुनवाई चार ग्यारह दो हजार चौबीस को है। जी हाँ दोस्तों, जैसा आपको पता है डीओपीटी ने एक ऑर्डर निकाला था नोशनल इंक्रीमेंट पे चौदह अक्टूबर का। हालांकि दोस्तों सारी चीजें उसमें क्लियर नहीं थी, क्योंकि दोस्तों वो एक इंटरिम ऑर्डर था, अंतरिम एक ऑर्डर था।
अब दोस्तों इसका फाइनल ऑर्डर आएगा इस सुनवाई के बाद। जी हाँ दोस्तों, और नोशनल इंक्रीमेंट पे जो अगली सुनवाई है वो है 4 नवंबर 2024 को। जी हाँ दोस्तों, तो हम ऐसी उम्मीद कर सकते हैं कि डीओपीटी अपना एक फाइनल ऑर्डर निकाले, जनरल ऑर्डर निकाले सभी पेंशनर्स के लिए, यानी पेंशनर्स को कोर्ट केस करना ना पड़े। जी हाँ दोस्तों, जनरल ऑर्डर निकलेगा तो फिर दोस्तों पेंशनर्स को ऑटोमेटिकली डिपार्टमेंट नोशनल इंक्रीमेंट देगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इसी की सुनवाई होनी है 4 नवंबर 2024 को। और जो इससे पहले डीओपीटी ने ऑर्डर निकाला था वो वैसे किसी काम का नहीं है। जी हाँ दोस्तों, जो आगे पेंशनर रिटायर हो रहे हैं वो उन्हीं पे लागू होगा। पुराने पेंशनर्स के लिए दोस्तों उसमें कुछ भी बात नहीं लिखी है कि पुराने पेंशनर्स का क्या होगा। हालांकि दोस्तों इस सुनवाई पे सब कुछ डिपेंड करेगा जो 4 नवंबर 2024 को होने वाली है। तो दोस्तों देखेंगे नोशनल इंक्रीमेंट पे फाइनल ऑर्डर डीओपीटी क्या निकालती है नवंबर में। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। कम्यूटेशन का मामला भी पॉलिसी मैटर है। जी हाँ दोस्तों, जैसा आपको बताया आपको कम्यूटेशन पे लॉस हुआ, यानी जो पेंशनर्स रिटायर हो गए उनका 15 साल तक पैसा काटा गया पेंशन में से कम्यूटेशन का, और जो अब रिटायर होने वाले हैं उनका भी दोस्तों 15 साल ही पीरियड रहेगा। लेकिन दोस्तों पेंशनर्स अब कोर्ट केस करने की सोच रहे हैं, पेंशनर्स कोर्ट केस करेंगे और उसके बेस पर अपना पीरियड कम कराएंगे। दोस्तों इससे होगा क्या कि पेंशनर्स की फीस जाएगी। जी हाँ दोस्तों, वो फीस देंगे वकीलों को, फिर दलीलें अपीलें डाली जाएंगी, काफी मैटर ये उलझेगा। तो दोस्तों एक तरीका है जो इस केस को सुलझाया जा सकता है कम्यूटेशन के मैटर को, वो है दोस्तों एट्थ सीपीसी। जी हाँ दोस्तों, जैसा आपको पता है जो कम्यूटेशन का मसला है, प्रॉब्लम है दोस्तों, ये एक पॉलिसी मैटर है, इसमें कोई इंटरनली अपनी तरफ से कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता। फिर भी दोस्तों जो कोर्ट है वो कुछ इस पे लीगल ऑब्जेक्शन लगा सकता है, जैसा कि पीरियड कम कर देना या फिर आपकी रिकवरी बंद कर देना। हालांकि दोस्तों अभी इस पे भारत सरकार ने कोई जनरल ऑर्डर नहीं निकाला है, जो पेंशनर्स कोर्ट केस कर रहे हैं उसी के बेस पर उनका पीरियड कम हो रहा है या फिर रिकवरी बंद हो रही है। हर एक पेंशनर्स के लिए दोस्तों ये काम करना पड़ेगा भारत सरकार को। और दोस्तों इसका एक तरीका है एट्थ पे कमीशन। जी हाँ दोस्तों, एट्थ पे कमीशन पे कम्यूटेशन की पूरी रूलिंग चेंज कर दी जाए, एक अलग से कम्यूटेशन की टेबल निकाली जाए पेंशनर्स की एज के अनुसार, फिर दोस्तों उसी में उनको एडजस्ट किया जाए और जो 15 साल का पीरियड है उसे घटाकर 10 साल, 12 साल या फिर 13 साल करा जाए, जैसा कि और स्टेट गवर्नमेंट ने कर रखा है अपने पेंशनर्स के लिए। तो दोस्तों एक ये तरीका है, क्योंकि दोस्तों ये मैटर एट्थ सीपीसी में ही सुलझ सकता है, एट्थ सीपीसी में, या फिर इससे पहले भी सुलझाना है तो भारत सरकार को जनरल ऑर्डर निकालना पड़ेगा, जो उसकी रूलिंग है कम्यूटेशन पे उसको चेंज करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरीके से दोस्तों ये चीजें सुलझ सकती है, नहीं तो पेंशनर्स कोर्ट केस करते रहेंगे, उनकी फीस जाती रहेगी, कितना पैसा उनकी जेब से चला जाएगा। तो दोस्तों इन सब चीजों से बचने के लिए गवर्नमेंट को एक सख्त एक्शन लेना पड़ेगा, जनरल ऑर्डर इसमें निकालना पड़ेगा, या तो एट्थ सीपीसी में निकाले और इसकी पूरी रूलिंग चेंज करे, या फिर कुछ ऐसा करे कि एट्थ सीपीसी से पहले पेंशनर को फायदा मिल जाए जनरल ऑर्डर निकालकर। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। पूर्व सैनिक की मृत्यु के बाद दो पत्नियों को भी फैमिली पेंशन अलाउ है। जी हाँ दोस्तों, कई पूर्व सैनिकों को पता ही नहीं कि ड्यूल फैमिली पेंशन भी मिलती है। ड्यूल फैमिली पेंशन वैसे भी मिलती है, लेकिन दो पत्नियों को भी मिलती है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों अगर पूर्व सैनिक की मृत्यु होती है, अगर पूर्व सैनिक ने दो शादियां कर रखी है, वो भी दोस्तों लीगल बेस पर, तो उसके बाद फैमिली पेंशन अलाउ है दोनों पत्नियों को, और वो भी इक्वल डिवाइड करके। जी हाँ दोस्तों, दोनों पत्नियों को फैमिली पेंशन मिलेगी, लेकिन वो भी आधा आधा करके, इक्वल डिवाइड होगी फैमिली पेंशन पूर्व सैनिक की अगर उसकी डेथ हो जाती है। दोस्तों ये सब काम होता है लीगल एडवाइस के थ्रू। जी हाँ दोस्तों, इसी पे कई जो वाइफ हैं वो कोर्ट केस कर देती हैं कि मुझे फैमिली पेंशन नहीं दी गई, बल्कि मैं इस पूर्व सैनिक की पत्नी हूं, मेरा ज्यादा हक है। तो दोस्तों फिर कोर्ट डिसीजन करता है। हालांकि दोस्तों ये जितने भी मैटर हैं ये सब लीगल मैटर के अंदर आते हैं, लीगल मैटर के अंदर। दोस्तों अगर आपका भी कोई लीगल मैटर है, यानी फैमिली पेंशन नहीं मिल रही, या फिर आ, दो शादियां कर रखी है पूर्व सैनिक ने, उसकी डेथ हो गई है, पत्नी को नहीं मिल रही फैमिली पेंशन, दूसरी पत्नी को नहीं मिल रही, तो दोस्तों ये सब केस हमारे द्वारा सुलझाए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा आपको बताया मैं भी लीगल एडवाइस देता हूं, मैं भी इन सब चीजों की जानकारी रखता हूं कि कैसे दूसरी पत्नी को फैमिली पेंशन मिलेगी, किस तरीके से लीगल डॉक्यूमेंट लगाए जाएं जिसके बेस पर फायदा पहुंच जाए। तो दोस्तों ये काम भी हमारे थ्रू होते हैं। तो अगर लीगल एडवाइस चाहिए किसी चीज की अपने परिवार से संबंधित या फिर फैमिली पेंशन से रिलेटेड, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे से। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस तरीके की चीजें सुलझाई जाती है और दोनों पत्नी को फैमिली पेंशन अलाउ है अगर वो जीवित है। दोस्तों इसके लिए भी कुछ डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है जिसके बेस पर इक्वली फैमिली पेंशन अलॉट करी जाती है दोनों पत्नियों को। चलते अगली जानकारी की तरफ। OROP 3 में पेंशन बढ़ी लेकिन arrear नहीं मिला और ना ही बढ़ी हुई पेंशन आई। जी हाँ दोस्तों, काफी पेंशनर्स की पेंशन बढ़कर आ गई थी सितंबर की पेंशन में, arrear भी मिल गया था। अब कुछ पेंशनर्स ऐसे हैं जिनकी OROP 3 में पेंशन तो बढ़ी लेकिन ना ही अभी बढ़ी हुई पेंशन मिली और ना ही arrear मिला। दोस्तों अगर ऐसे पेंशनर्स हैं तो आपको सबसे पहले पता करना है अपना कॉरिजेंडम पीपीओ कि आपका कॉरिजेंडम पीपीओ बना है या नहीं बना। अगर दोस्तों आपका कॉरिजेंडम पीपीओ बन गया तो फिर आपको अक्टूबर की पेंशन बढ़कर मिल जाएगी OROP 3 के अनुसार, और जो उसका arrear है वो भी दोस्तों आगे पीछे आपको मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, या तो नवंबर के पहले वीक तक या फिर अक्टूबर के लास्ट तक। तो दोस्तों आपको घबराने की जरूरत नहीं है, पेमेंट आपको मिल जाएगा। बिल्कुल दोस्तों, अक्टूबर की पेंशन आपको बढ़कर मिल जाएगी अगर आपका कॉरिजेंडम पीपीओ बन गया। अगर आपका कॉरिजेंडम पीपीओ नहीं बना है तो फिर थोड़ा लेट हो सकता है, फिर थोड़ा लेट होगा जब तक कि आपका पीपीओ इशू नहीं होता। तो दोस्तों बस यही जानकारी थी जो मैंने आपको समझाई है। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझे होंगे। आपको और कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.